स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष शुरू किया गया था? ए 2005, बी 2007, सी 2010 या डी 2012। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 2005। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम वर्ष 2005 में ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। योजना का प्राथमिक उद्देश्य सार्वजनिक कार्य से संबंधित अकुशल शारीरिक कार्य करने के इच्छुक किसी भी ग्रामीण परिवार के वयस्क सदस्यों को प्रत्येक वित्तीय वर्ष में 100 दिनों के रोजगार की गारंटी देना है। मनरेगा दुनिया के सबसे बड़े कार्य गारंटी कार्यक्रमों में से एक है। वर्ष 2022 से 23 तक मनरेगा के तहत 15.4 करोड़ सक्रिय श्रमिक हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम के लिए नोडल मंत्रालय है? ए वित्त मंत्रालय, बी आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय, सी वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय या डी कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए वित्त मंत्रालय। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम यानी एलएमएमसी भारत सरकार की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है। इसकी प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी 5000 करोड़ और चुकता शेयर पूंजी 150 करोड़ रुपए है। वित्त मंत्रालय के तहत सार्वजनिक उद्यम विभाग इसके प्रशासन के लिए नोडल मंत्रालय है। इस तरह के निकाय की स्थापना का एक उद्देश्य केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों और अन्य सरकारी एजेंसियों की अधिशेष भूमि और भवन संपत्ति का मुद्रीकरण करना है। इससे सरकार अन्य उच्च प्राथमिकता वाले कार्यों हेतु धन उत्पन्न करने के लिए अप्रयुक्त संपत्तियों का उपयोग करने में सक्षम होगी। अगला प्रश्न है, पद अनिवार्य अभ्यर्पण निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है? ए सामान्य बीमा, बी क्रिप्टो करेंसी, सी अंतर्राष्ट्रीय संबंध, डी करारोपण। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए सामान्य बीमा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अनिवार्य अभ्यर्पण व्यवसाय के उस हिस्से को संदर्भित करता है जिसे सामान्य बीमा कंपनियों को अनिवार्य रूप से राष्ट्रीय बीमाकर्ता सामान्य बीमा निगम को सौंपना होता है। यह पद हाल ही में चर्चा में था क्योंकि भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण ने अनिवार्य अभ्यर्पण को 5% से घटाकर 4% कर दिया है। यह विदेशी बीमा कंपनियों को बाजार में आकर्षित कर देश में सामान्य बीमा क्षेत्र को बढ़ावा देगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में ओडिशा के दो तटीय जिलों केंद्रपाड़ा और जगत सिंहपुर में पहली मैंग्रोव पित्त पक्षी गणना की गई। यह निम्नलिखित में से कहाँ देखी जा सकती है? A Bangladesh, B Myanmar, C Thailand, D उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में ओडिशा के दो तटीय जिलों केंद्रपाड़ा और जगत सिंहपुर में पहली मैंग्रोव पित्त पक्षी गणना की गई।
मैंग्रोव पित्त पक्षी या पिट्टा मेग्रिंचा पक्षी की एक प्रजाति है जो ओडिशा की भीतरकनिका और पश्चिम बंगाल के सुंदरबन सहित पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में पाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी आईयूसीएन ने प्रजातियों को वर्गीकरण और मूल्यांकन किया है और इसे संकटापन्न के रूप में सूचीबद्ध किया है। Bharat, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia देखी जा सकती है। यह प्रजाति महत्वपूर्ण है क्योंकि यह मैंग्रोव वनों के स्वास्थ्य का जैव संकेतक है जो तटीय क्षेत्रों में पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, कश्मीर के झीलों के जमाव को Karewas कहा जाता है, इसके लिए जाना जाता है। ए, केसर की खेती, बी, सीढ़ीनुमा कृषि, सी, सेब के बाग, डी, झूम कृषि। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केसर की खेती। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। कश्मीर हिमालय की घाटियों में करेवा निक्षेपण की विशेषता पाई जाती है जो गाद, मृदा और रेत से बनी है। करेवा को केसर की खेती हेतु जाना जाता है और यहाँ सेब, आड़ू, बादाम तथा अखरोट जैसे फलों एवं सूखे मेवों के बाग हैं। अगला प्रश्न है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ए तेईस मार्च, बी नौ अगस्त, सी दस अप्रैल, डी सात सितंबर। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए तेईस मार्च। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यू एमओ की स्थापना के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 23 मार्च को विश्व स्तर पर विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है, जिसकी स्थापना वर्ष 1950 में हुई थी। यह दिन समाज की सुरक्षा एवं भलाई में राष्ट्रीय मौसम विज्ञान तथा हाइड्रोलॉजिकल सर्विसेज की आवश्यक भूमिका पर प्रकाश डालता है। अगला प्रश्न है, खुदाई के कारण होने वाले नुकसान को रोकने के लिए उत्खनन एजेंसियों और भूमिगत उपयोगिता मालिकों के बीच समन्वय की सुविधा हेतु सरकार ने कौन सा ऐप शुरू किया है? A call before you dig, B before dig call, C dig before call या डी कॉल फॉर डिग। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प A call before you dig. चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वर्ष 2030 तक हाई स्पीड 6G संचार सेवाओं को शुरू करने के लिए एक परिकल्पित दस्तावेज का अनावरण किया है और भारत में अगली पीढ़ी की प्रौद्योगिकी की पहचान तथा अनुसंधान एवं परिनियोजन के लिए भारत 6G project भी शुरू किया। खुदाई के कारण होने वाले नुकसान को रोकने के लिए उत्खनन एजेंसियों और भूमिगत उपयोगिता मालिकों के बीच समन्वय की सुविधा के लिए सरकार ने call before you dig app भी शुरू किया है। अगला प्रश्न है, नाथुला दर्रा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, नाथुला विश्व की सबसे ऊंची मोटर परिवहन सड़कों में से एक है, जो भारत तिब्बत सीमा पर समुद्र तल से 14,450 फीट की ऊंचाई पर स्थित हिमालय की चोटियों में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है। दो, यह भारत और चीन के बीच एक खुली व्यापारिक सीमा चौकी है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। नाथुला विश्व की सबसे ऊंची मोटर परिवहन सड़कों में से एक है, जो भारत तिब्बत सीमा पर समुद्र तल से 14,450 फीट की ऊंचाई पर स्थित हिमालय की चोटियों में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है।
नाथू का अर्थ है सुनने वाले कान और ला का अर्थ है पास। यह भारत और चीन के बीच एक खुली व्यापारिक सीमा चौकी है। अगला प्रश्न है, चगास रोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ए, यह एक संचारी परजीवी रोग है। बी, यह प्रोटोजोआ वर्ग के ट्रिपैनोसोमा क्रूजी के कारण होता है। सी, यह संक्रमित मनुष्यों या जानवरों के आकस्मिक संपर्क से नहीं फैलता है। या डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व चगास रोग दिवस मनाया जाता है ताकि लाखों लोगों को प्रभावित करने वाली इस अल्पज्ञात बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके, खासकर लैटिन अमेरिका में। चगास रोग, जिसे साइलेंट एवं साइडलेंस्ड के रूप में जाना जाता है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार यह एक संचारी परजीवी रोग है जिससे विश्व भर में सालाना 6 से 7 मिलियन लोग संक्रमित होते हैं और लगभग 12,000 लोगों की मौत हो जाती है। इस बीमारी का नाम चिकित्सक कार्लोस चगास के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने पहली बार वर्ष 1909 में ब्राजील के एक बच्चे में इसका पता लगाया था। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Kesariya Stupa Bihar के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? ए गया, बी लखीसराय, सी पूर्वी चंपारण, डी समस्तीपुर। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।